इस प्रकार चंद्रगुप्त ने अपनी सारी कहानी साफ साफ अपनी पत्नी धर्ममालकी को समझा दी और बताया कि मेरे पिता जिनका नाम कभी Seth Tarachand था, आज वे भारी सेठ नहीं रहे और वे तो इस इस प्रकार से कंगाल हो गए हैं और मैं हापुड़ में मनसा सेठ के यहां नौकर हूं। और फिर चंद्रगुप्त ने अपने मन में यह विचार किया कि यदि इस धर्म मालकी को मनसा सेठ के घर ले चलूं तो सब मुझे ताने मारेंगे और कहेंगे कि व्यापार में नफा हो गया होगा, इसलिए औरत को मोल ले आया। तो विचार किया कि किसी भी प्रकार से इस अपनी प्रिया को कहीं छोड़कर चला जाऊं तो ठीक रहेगा। और फिर चलते चलते कहीं टापू आ गया। जहाज रोककर टापू पर विश्राम करने के लिए दोनों मर्द वीर चले जाते हैं। रात हो गई, वहां विश्राम करने लगे। और जब चंद्रगुप्त ने सोचा कि धर्ममालकी सो गई है तो धीरे से उठकर उसे टापू पर ही छोड़कर और जहाज को लेकर हापुड़ चला आया। आकर भाभियों को जब सच्चे मोतियों का जूड़ा दिया तो वे समझ गई कि कुछ ना कुछ दाल में काला है। तो चंद्रगुप्त की भाभियां वह चंद्रगुप्त के बीच में क्या सवाल जवाब होते हैं।
बनने आला रंग चढ़ रहा तेरे मेहंदी रची हाथ के मां।
मत कड़वी बाणी बोलो भाभी, हो गया दर्द गात के मां।
बनने आला रंग चढ़ रहा तेरे मेहंदी रची हाथ के मां। तेरे नैना में स्याही का डोरा, ये लागे आंख कटीली।
बेसोधी मैं बोलो भाभी के तमने भंग पी ली।
साज बता दे कित सी छोटी तन देवर हूर सजीली।
गैर समझ के हंसी उड़ाओ के भाभी घनी हटीली।
तेरी आंखा में नींद भरी तू जागा कर रात के मां।
नौकर बन थारे दिन काटू अड़े फसरा हवालात के मां।
बनने आला रंग चढ़ रहा तेरे मेहंदी रची हाथ के मां।
कर दिया कोड त्योहार तने कित छोड़ी अपनी ब्याही।
निर्दोषी के दोष लगा क्यों सिर पे धरो बुराई।
कच्चे मोती लाल और चूड़ा ये चीज कड़ते पाई।
पैसा दिलाते छिपता भाभी ना शादी जा छिपाई।
ब्याह में सारी चीज दिया कने मारी सेठ जात के माँ।
पाही बनके मैं करूं गुजारा रहता सदा कुआ के मां।
बनने आला रंग चढ़ रहा तेरे मेहंदी रची हाथ के माँ।